आप लोगों ने एक्चुअली देखा ही होगा कि Dream 11 करके ऐप आई है और उस टाइप की बहुत सारी क्रिकेट पे गैम्बलिंग की ऐप्स जो आई है मार्केट में। तो आप जब भी यूट्यूब पर या कोई भी जगह पर सोशल नेटवर्क्स में, टेलीग्राम चैनल्स में देखते हैं तो Dream 11 टीम कैसे बनाते हैं और कैसे उसमें से मनी क्विकली अर्न कर सकते हैं, ये सब टाइप के ही वीडियोस आप देख सकते हैं कि उस टाइप का ही कंटेंट क्रिएट किया हुआ होता है। अभी मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मनी मेकिंग जो होता है वो स्लो प्रोसेस होना चाहिए। जैसे कि ऑप्शन सेलिंग है या तो बिजनेस है, जो अगर स्लो प्रोसेस मनी मेकिंग है, इन्वेस्टमेंट से आप मनी मेकिंग कर सकते हैं। जैसे कि म्यूचुअल फंड्स में आपने लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट किया, आपने पीपीएफ में इन्वेस्टमेंट किया, आप सैलरी अर्न करने के लिए जॉब पर जाते हो, ये सब जो मनी मेकिंग के जो वेज है वो स्लो मनी मेकिंग प्रोसेस है। और ऐसा माना जाता है कि money making should be a boring process. जितना भी मनी मेकिंग बोरिंग होगा जितना, उतना ही लॉन्ग टर्म के लिए आपको माइलेज देगा और उतना ही उसका स्टेबिलिटी वो इनकम स्ट्रीम का रहेगा। प्रॉब्लम ये होता है कि मोस्ट ऑफ द लोग जो होते हैं वो मनी मेकिंग को एक्साइटिंग करना चाहते हैं, कि एक्साइटमेंट के साथ अपने जुड़े रहना चाहते हैं मनी मेकिंग को, इसीलिए उसकी वजह से ये वो गैम्बलिंग की तरफ डाइवर्ट होते हैं। रिसेंट में मैं मेरे एक फ्रेंड को मिला था तो वो बोल रहा था कि एक स्टोरी मुझे सुना रहा था कि किसी ने थर्टी फाइव रुपीज़ में से sixty sixty five thousand rupees Dream Eleven या तो वेरियस टाइप के जो ऐप्स है उसमें से बनाए। तो ये बेसिकली देखते हैं तो काइंड ऑफ इनफाइनाइट रिटर्न हुआ। या तो अगर आप फाइव थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्ट करके थर्टी थाउजेंड रुपीज़ बनाते हो तो वो सिक्स टाइम्स मतलब सिक्स हंड्रेड परसेंट रिटर्न हो गया है एक मैच का या तो एक इवेंट का, मतलब वन मंथ का। तो इस टाइप के जो रिटर्न होते हैं बेसिकली वो अनरियलिस्टिक रिटर्न माने जाते हैं और ये लॉन्ग रन में सस्टेन नहीं होते हैं। सेकंड चीज़ ये है कि ये जो इस टाइप के जो रिटर्न्स जो होते हैं, जिसको हम Dream 11 के अगर आप देखें तो Dream 11 में अगर आप देखते हैं जो रिटर्न होते हैं वो सस्टेनेबल भी नहीं होते। और दूसरा ये कि एक गैम्बलिंग मेंटालिटी जो होती है वो ब्रेन में इस टाइप के केमिकल्स जैसे कि डोपामिन और वो सीक्रेट करते हैं, जो जो सेमी केमिकल्स होते हैं जब हमें किसी टाइप का एडिक्शन होता है, whether drugs, smoking, alcohol, online gaming, internet, ये सब टाइप के जो एडिक्शन जो होते हैं या तो सोशल मीडिया का एडिक्शन, वो हमारे डोपामिन सर्किट जो ब्रेन के बोलते हैं, ब्रेन की केमिस्ट्री, इसके साथ इंटरफियर करते हैं और इसलिए हमें वही चीज़ चाहिए होती है करने के लिए बार बार, तो ही हमें फिर सेटिस्फेक्शन मिलता है। तो ये जो है ऑनलाइन क्रिकेट की जो ऐप्स है वो आप देखते हैं तो बहुत सारे गुरुज और एडवाइज़र्स आप यहाँ पे देखेंगे तो हो गए हैं। ये सब गुरुज और एडवाइज़र्स है, आपको किस टाइप से टीम बनानी है, कैसे इजी मनी बनानी है, वो सब टाइप का आपको नॉलेज और एजुकेशन बेसिकली देंगे। और ये जो है हाँ, ब- अभी देखते हैं तो लाखों करोड़ों लोगों का जो यूथ है पूरे इंडिया में अ, वो इसमें लगा पड़ा है। और अ, बहुत सारे लोग जो होते हैं मतलब अ, ये जो ऐप्स होती है वो crore hundreds of crore rupees का मार्केटिंग बजट होता है। और अ, इसमें अ, बहुत सारे मतलब अ, वो बजट होता है क्योंकि इसमें प्रॉफिट भी इतना ही होता है। तो मैं आपको ये सजेस्ट करना चाहता हूँ कि अ, आपको इस टाइप से जो गैम्बलिंग जिसमें आपको मनी मेकिंग में एक्साइटमेंट मिलता है वो सब टाइप की चीज़ से आपको दूर रहना चाहिए। म- मेरा बोलने का मतलब ये है कि मनी मेकिंग जो होता है वो बोरिंग प्रोसेस होना चाहिए। जैसे कि आपने म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट किए, जैसे कि आप ऑप्शन सेलिंग करते हो, तो वो बोरिंग जितना हो सके, जैसे कि आप बिजनेस करते हो, जॉब करते हो, वही फायदे कारक है और वो आपकी ब्रेन की केमिस्ट्री के साथ इंटरफियर नहीं करता है। जब भी आप Money Making Process को एक्साइटिंग बनाने की कोशिश करते हो तो आप ओवर डूइंग में गैम्बलिंग करके ज़्यादा से ज़्यादा लॉस करने के आपके चांसेस होते हैं। तो आपका ये बारे में क्या सोचना है वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Thank you.